Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास थ्री की रीडिंग कैंपेन न्यूमरेसी की वर्कशीट नंबर थर्टीन, जो कि वीक नंबर तीन के लिए है और इसकी थीम है स्कूल। चलिए बच्चों शुरू करते हैं इस वर्कशीट को हल करना। यहाँ पर बच्चों एक चित्र पहेली दी गई है। ये ये है चित्र नंबर एक। इस चित्र को देख देख करके चित्र नंबर दो बनाया गया, लेकिन चित्र नंबर दो बनाते समय कुछ गलतियाँ हो गई हैं, हमें वही गलतियाँ ढूंढ करके निकालनी है। देखिए चित्र नंबर दो में एक गलती ये है कि यहाँ पर बादल गायब कर दिया गया है, जो कि चित्र नंबर एक में था। सूरज की एक किरण यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, वो गायब कर दी गई है। बच्चों देखिए यहाँ पर एक मशरूम का पौधा लगा है, लेकिन यहाँ पर वो मशरूम नहीं बनाया गया। और यहाँ पर इसमें इस बच्चे की नाक है, यहाँ पर नाक नहीं है। तो ये चार अंतर हमने ढूंढ लिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए रोल नंबर आकांक्षा के स्कूल में तीसरी कक्षा के मेधावी छात्रों के लिए एक छात्रवृत्ति परीक्षा होने वाली है। वजीफे के लिए एक परीक्षा होने वाली है। जिला स्तर पर सभी विद्यालयों से 200 छात्रों को मौका दिया गया है। आकांक्षा के शिक्षक ने बच्चों को खूब मेहनत से तैयारी करवाई। उन्हें उत्तर पुस्तिका में यानी आंसर शीट में किस तरह से अपने बारे में लिखना है उसके बारे में शिक्षक ने उन्हें रोल नंबर दिया और रोल नंबर को दो रूपों में लिखना है, अंकों में और शब्दों में, और उनका अभ्यास भी करवाया। जैसे आकांक्षा का रोल नंबर पाँच है, उसने अपना रोल नंबर उत्तर पुस्तिका में इस तरह लिखा, पाँच अंकों में और शब्दों में ये पाँच हिंदी में और इंग्लिश में फाइव। अब नीचे आकांक्षा की कक्षा के कुछ बच्चों के नाम उनके रोल नंबरों के साथ लिखे हुए हैं। आप बताइए सबने अपना रोल नंबर शब्दों में कैसे लिखा होगा। देखिए काजल का रोल नंबर चौदह है, शब्दों में ये लिखा चौदह। रोहित का छब्बीस, छब्बीस लिख दिया। पुनीत का सैंतालीस, सैंतालीस शब्दों में लिख दिया। अनवी का एक सौ दस है, ये एक सौ दस को हमने शब्दों में लिख दिया है। ओजस का एक सौ उनचालीस है, इसको हमने शब्दों में यहाँ लिख दिया एक सौ उनचालीस। रितु का एक सौ इक्यावन है, एक सौ इक्यावन यहाँ लिख दिया। विक्की का एक सौ सतासी है, जिसको हमने शब्दों में यहाँ लिख दिया। जूली का एक सौ पचानवे है, तो हमने एक सौ पचानवे को यहाँ शब्दों में लिख दिया। बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।